अस्सलाम अलेकुम गाइस जैसा कि आप जानते हैं मेरा नाम हमसा लैकत है और आज हम स्टार्ट कर रहे हैं 70-410 का फॉर्थ लेक्चर इंस्टॉलिंग इन कॉंफिगरिंग विंडो सेर्वर 2012 के हवाले से और आज के लेक्चर में हम पढ़ेंगे कुछ बेसिक हम पढ़ेंगे कमांड लाइन के थुरू हम कुछ बेसिक टास्क ADDS के हवाले से करेंगे एक्टिव डिरेक्टरी के अंदर और पावर शेल को हम यूज करेंगे उसके लिए जैसा कि आपने अगर मेरा पिछला लेक्चर फॉलो किया होगा तो आपको पता होगा कि हमने पिछले लेक्चर में एक्टिव डिरेक्टरी में कोई यूजर बनाए थे कंप्यूटर बनाए थे और यूज बनाए थे तो अब हम क्या करेंगे अब हम उन्हीं चीजों को रूपीट करेंगे पावर शेल के तरू कि कमांड लाइन से अगर वह आपको वह चीज़ें बल्क में करने हो ज्यादा यूजर आपने बनाने हों ज्यादा ओई बनाने हो रैपर लिए अगर आपने काम करना इन चीजों पर तो आप वह बजाए इसके के जी यूआई बेस पर करें आप पावर शेल के जरीए कैसे कर सकते हैं तो एक्चली पावर शेल जो है पावर शेल मैक्रोसॉफ ने एक नया कमांड लाइन टूल दिया है तीक है और यह टूल आपका विंडो सर्वर 2012 में वेलेबल होता है और यह जो नॉर्मल कमांड लाइन होती है आपकी जिसे अब cmd भी बोलते हैं या कमांड प्रॉम्ट भी बोलते हैं कुछ ऐसी कमांड है जो मतलब जो पावर शेल की कमांड है वो cmd के ओपर नहीं चलती तो उसके लिए आपको पावर शेल पे ही वो कमांड चलानी पड़ती है और पावर शेल का फाइदा यह है कि एक न्यू है न्यू डिजाइन किया गया है इसको खास तोर पे के लिए जो कमांड लाइन के जरीए काम करना चाहते हैं ताके वो रैपर्ली काम करें या कुछ ऐसी स्क्रिप्ट उन्हों ने लिखी है जो अपने वो एक्जिस्टिंग इंफ्रस्ट्रक्शर में उस जो स्क्रिप्ट है वो डेली बेसिस पे या किसी तरह चलाना चलाते हैं आपके पास मल्टिपल यूजर्स हैं 100 ओफ यूजर्स आप एक नया सैटप बना रहें तो आपको 100 यूजर बनाने लिस्ट आपको दे देगी यह तो बजाए इसके क्या पेक यूजर बनाएं आप उस सारी लिस्ट को पावर्शेल के जरीए आटोमेट करके स्क्रिप्ट ब आपके ना फीचर है स्वरी कमाड लाइन है मैक्रोसॉफ्ट की मालन प्रॉम्ट है और यह.net फ्रेमवर के ऊपर बनाया गया है ठीक है और यह करता क्या है कि विंडोस पावर से लिए टास्क बेस्ट कमाड लाइन शेल एंड स्कृप्ट लेंगविच ठीक है यह कमाड बेस जो टूल है वो है और यह जो स्कृप्टिंग लेंगविच होती है उस पर बना गया और यह इसलिए डिजाइन किया गया है कुछ अधिनिस्ट्रेटर्स हैं या पावर यूजर है वह रैपर ली आटोमेट कर सकें और एडिफरेंट टास्क प्रफॉर्म कर सकें डिफरेंट कि तो आपके पास जो कमांड लाइन जो श्रक वता है मतलब अगर आप मांडॉल यूह किया थैक है उसको अपने अंदर के रोड़ कर लेता है यृविजने कर सकते कुछ ऐसी कमांड लाइन पर अपने चला सकते कुछ ऐसे जो multiple scripts होती है वो आप नहीं चला सकते हैं तो आप PowerShell के दरीए उस script चला सकते हैं ठीक है और इसके लवा जब आप हम यूज करेंगे आगे जाके अभी नेक्स्ट उसी कोई काम करेंगे कि इसमें ज्यादा पढ़ने वाला नहीं है इसमें ज्यादा चीज़ें देखने वाली है कि different commands कैसे चलती है इसके ओपर ठीक हम जाएंगे तो आपको मैं वह आप PowerShell ISEE भी दिखाऊंगा यह क्या होता यह एक पूरा GUI-based आपका एक टूल होता जिसके अंदर आप different तरह की जिस तरह हम coding करते हैं उस तरह आपको code लिख दें कोई complete script लिख दें और उस script को जब आप run करेंगे तो background में वह आज़ा script run की और आपको GUI-based आपको वो उसके जो आपने code लिखा है उसके अंदर उसका जो result है आपको वो आपको उसमें दिखा देगी ठीक है तो अभी हम चलते हैं अपनी AD की तरफ अब AD में हम PowerShell के जरीए कुछ users बनाते हैं OUs बनाते हैं कुछ users को group में add करते हैं और हम देखते हैं कि PowerShell के जरीए अगर आपको काम करना हो multiple users बनाने हो तो वह आप कैसे बनाते हैं ठीक है तो हम चलते हैं अपनी Lab की तरफ और Lab में जाके आज हम इसको PowerShell को देखते हैं कि हम इसमें किस तरह काम कर सकते हैं और PowerShell होता क्या है इसको कहां से open किया जाता है कि इन चीज़ो और वही आपकी Active Directory के अंदर सारे काम प्रफॉर्म कर सकता है तो सबसे बढ़े जैसे मैंने domain admin से login कर लिए और अब अगर आप देखें तो आपको यह नीचे आपके टास्क बार में अगर मैं इसको बढ़ा कर सकूं थोड़ा सा कि आपको easy हो जाए या आपको यह नजर आ रह आपको Windows PowerShell ठीक है अब एक और तरीका है इसको open करने का अगर मैं इसके स्टार्ट पर क्लिक करूँ और यहां पावर शेल लिखूं तो यह देखें डिफरेंट आगे हैं Windows PowerShell ठीक है जिसको हम यूज करेंगे एक्चुलिए इसमें आगर आपके पास को Windows बेस्ट कमांड्स है Windows बेस्ट चीज़ें आप उसको प्रफॉर्म कर सकते हैं ठीक है विंडोस पावर शेल आई एस ए यह वह आई ऐसे जिसके बारे में बता रहा हूं यह 86 इसका वर्जिन है ठीक है और यह 64-bit है चीज़रा पावर शेल का यह 64-bit वर्जिन है यह 86-bit वर्जिन है ठीक है क्योंकि अभी मारी 64-bit विंडो तो इसलिए वो दोनों इसने इंस्टॉल कर दिए मिज़े ताकि मैं किसी भी को खोल कि किसी भी काम कर सकूँ और Active Directory Module for PowerShell यह Active Directory का मोड्यूल है कुछ ऐसी कमांड्स है अगर मैं इसको ओपन करूं तो कुछ ऐसी कमांड्स है जो Active Directory के अंदर डीप जाकर रन होती है और उसके लिए स्पेशल यह आपको रिक्वाइड करता है जब आप बल्क में काम कर रहे होंगे कि आपको इसके लिए Active Directory Module for PowerShell के जो पावरशल है वो ओपन करना पड़ेगा उसके उपर यह कमांड्स रन होगी और अगर आप वो कमांड्स इसके उपर रन नहीं करते और आप वो कमांड्स लाएंगे और यह वो कमांड्स बगारा उस पर रन होगी ठीक है तो अभी हम तो यह Active Directory Module पर काम नहीं कर रहे हूं कि हम इतना टीप कमांड्स के बारे में इतना काम नहीं कर रहे ठीक है तो मैं अभी इसको बंद कर रहा हूं और अभी मैं सिंपल पावर्शल खोल रहा हूं अब देखें अगर मैं इसको थोड़ा साधिर कर दूँ तो अब आप देखें हैं कि मैं आप आप लोग यह समय जाओंगा कि यह सिंपल जो कमांड्स प्रॉम्ट है बिल्कुल वैसा ही है तो आप बिल्कुल सही समय रहे हैं कि बिल्कुल कमांड्स की तरह है ठीक है कोई इस scripts को भी आप इससे run कर सकते हैं ठीक है so अभी हम क्या करेंगे अभी हम करते हैं सबसे पहले मैं कुछ basic command चला कर आपको दिखाता हूं ताकि आपको idea हो for example जैसे मारे पास basic command होती है hostname की ठीक है यह आप cmd पर भी चलाएंगे तब भी यह command चलेगी cmd से मुराद मेरा command prompt है वो भी इसके अंदर रहोगा ठीक है command prompt तो हमेशा रहता है इसके अंदर command prompt कहीं नहीं जाता जैसे यह open होगा और मैं इसके ओपर भी hostname चलाओंगा तो जाहरी बात है वो उसको और वही मतलब देखें यह नहीं है कि कमांड बिल्कुल फरक है जो कमांड मैं cmd पर चला सकता हूँ पर यह नहीं चला सकता हूँ लेकिन PowerShell की command cmd पर बहुत मुश्किल चलती है बलके नहीं चलती है ठीक है पावर्शल की command cmd पर नहीं चलती cmd के command काफी है तक powershell पर चल जाती है ठीक है तो हम काम कर रहे हैं powershell पर तो हमारा focus powershell ही रहेगा तो अभी अगर मैं आपको कि दिखाज सकूंँ इसके अंदर जैसे इस मैं आप होस्ट नेम किया आई-पी कॉन्फिक करूंगा तो यह कि मुझे आई-पी देदेगा इसका थी कि अभी मैं CLS करके इसकी जो स्क्रीन आउसो क्लियर कर देता हूं अब सबसे पहले क्या करते हैं अब भी हम मैं आपको एक एक डिरेक्टरी का व्यू दिखा देता हूं इसके अंदर कि active directory के मंदर मेरे पास क्या जासा कि आपको पता है कि हमारे पास my lab.local है और इसके अंदर मेरे पास सिर्फ एक ही OU है जो हमने बनाया है बाकी तो यू by default है उसके अंदर मैंने एक हमने users बनाये थे कुछ groups बनाये ठीक है और कुछ हमने एक इसके अंदर OU बनाया थे ओके सो अब हम क्या करेंगे अब हम इसके जरीए OU बनाएंगे चाहिगे जो सबसे पहले हैं मैं चाहिए OU जो बनाएंगे तो बनाने की जो इंदर आप New लिखेंगे और टैब दबाते जाएंगे तो यह देखें डिफरेंट लिस्ट ओफ कमांड आपको यह दिखाता जाएगा ठीक आपने क्या करना है नियू एडी क्रूप नीय डी और्गनाजेशनल जोन जैसे पीछे आया था ठीक जो मैं करता हूं मुझ्छ युन्ट चाहिए तो मैं ओ लिखूंगा को हुका और है यह पंसरी निज्व एडी और्गमाइजेशनल जीति नूंट ओके निए डी और्गमाजेशनल जो यूट विद्वेंट करो यू स्टांड फोर्गमाजेशनल ग्यूनिट मैं है स्पेस दूंगा और यहां मैं उस्टे और यू का नाम नाम से ठीक है और अब मैं इसको एंटर करूंगा यसी मैंने एंटर किया है तो इसने मुझे एक सक्सेस एक वो इंपोर्ट करता हूँ आपको दिखा दिया है अब मैं एक्टिव ट्रेक्टरी के अंदर जाता हूँ तो अब अगर मैं इसको बंद करके ओन करूं तो यह सेल्स के नाम का आपको एक और यू नजर आ रहा है जो इसने सेल्स का और यू बना दिया ठीक है अब आपको जाता हूँ आपके काओर है और यह सेल्स के ओर यू के अंदर एक और यू बनाना तो मैं फोही कमांड लिखूंगा न्यू एडि ओर स्मंद स hedge के ओर सफ़ैन अर्ग सिर्वाट्व जासा एट से और यहां मैं इसका नाम दे दूंगा keson एक जिए एक जाए एक जाए आए पर एक जाए और मैं यहां और यू का नाम दूँगा फॉर एक जैम्पल city sale जो कि मैं देना चाहरा हूँ और अब मैंने बतानी है इसको उसकी क्या कहते है location क्योंकि अभी तो मैं इस तरह एंटर करूँगा तो यह नया OU बना देगा city sale के नाम से तो अभी मुझे बतानी है इसकी condition के यह कहाँ है तो मैं switch लगाँगा path का पात का switch लगाके अब मैं define करूँगा इसको कहाँ है तो मैं लिखूँगा के OU कि किस OU में है OU is equal to sales ठीक है और फिर आगे मैं अपने domain का नाम दूँगा यसे DC is equal to my lab और DC is equal to my lab डॉट हमने local बनाया था इस डिस इकोल to my lab डिस इकोल to local ठीक है और अब मैं इसको यहां से एंटर कर दूँगा जैसी मैंने इसको एंटर किया है तो इसका मतलब मतलब कोई एरर नहीं आया तो यह command मेरी successfully run हो गई है जो अब अगर मैं इसको यहां से open करूँ और मैं sales के अंदर जाओं तो आप देख सकते हैं पर sales के अंदर city sales का OU यहां इसने बना दिये हैं अब OU के बाद अगर मैं बात करूँ अब OU के बाद हमने बनाने होते हैं for example different users बनाने हैं मैंने ठीक है तो मैं for example यहां से जैसे मैं करूँगा एक new यहां मैं add user करूँगा तो उसके लिए मैं जो कमांड चलाने जा रहा हूं वह different है मतलब एक users के अंदर different चीज़े हो सकती उसका first name हो सकता है उसका last name हो सकता है उसका login name हो सकता है फिर उसके बाद उसके different जो details है उसकी आप प्रोवाइड कर सकते हैं यह depend करता है कि आपका कितने लंबे switch है जब जितने switch लगाते जाएंगे उतनी वह चीज़ें फैलती जाएंगे उतना ज्यादा वह increase होता जाएगा जैसे मगर मैं properties लूँँ तो इसके निरा मतलब बेतहाशा चीज़ें जर्णल में first name last name इसका alias display name description office मैं चाहूं तो मैं एक एक चीज़ भी यहां से add कर सकता हूं मुझे करना क्या होगा मुझे different switch लगाने होंगे ठीक है जैसे first name is equal to this last name is equal to this display is equal to this description office is equal to this account login is this equal to this profile path telephone number ठीक है different चीज़े member of मतलब different चीज़े अगर आपने add कर नहीं हो तो आप यहां से name का switch लगाता हूँ इसके अंदर और यहां मैं इसका name दे देता हूँ test 010 ठीक और मैं इसका बात मतलब यह मैं switch लगा दिया कि name इसका यह है और user principle name इसका क्या है ठीक है user principle name इसका है जी टेस्ट 010 at my lab.local ठीक है और मैं इसको enter करूंगा तो अब इस नहीं बना दिया है ठीक है अब देखें मैंने यहां OU defined नहीं किया था मैंने यहां कोई चीज़ डिफाइन नहीं की थी ठीक है तो इसने क्या किया होगा इसने यह मेरा users default users के उसके अंदर बना दिया होगा अब हम इसको open करते हैं अपनी active directory module को सब्सक्राइब हो चुका है तो अगर मैं इसके users में जाओंगा तो यहां यह मुझे दिखा देगा क्योंकि मैंने अभी उसको बताया नहीं था कि कहां होना चाहिए जैसे मैं उयू बनाया तो वह default यहां आ गया है तो अगर यह test कर यह देखे मैंने 010 बनाया था ठीक है तो वह उसने 010 मेरा user बना दिया है लेकिन मैंने उयू नहीं बताया था और मैंने उसको बताया नहीं था कि यह account enable हो, disable हो, क्या हो तो by default यह disable कर दिया उसने ठीक है लेकिन उसने test 010 बता दिया और user must change password पर उसने check कर दिया ठीक है यह तो था आपका एक तरीका दूसरा तरीका क्या है आपका इसका add करने का उसके लिए आपको same command के साथ कुछ switch लगाने पड़ेंग इसे for example मैं करता हूँ new ad user ठीक है और मैं यहाँ name देता हूँ ठीक है और मैं कहता हूँ जी हमजा for example और मैं यहाँ switch लगाता हूँ user principal name का ठीक है user principal name का switch लगाता हूँ और इसके बाद मैं next क्या करूँगा मैं मतलब for user principal name मैं करूँगा जी हमजा at mylab.local ठीक है और मैं given name का switch लगाता हूँ कि इसका जो name होगा ठीक है जैसे first name last name कि इसका जो name क्या होगा वो होगा जी राना हमजा for example यह हम इसको हमजा लियाकत कर लेते हैं given name ठीक है और surname में मैं for example इसको राना कर देता हूँ है ठीक है को कभी मैं यह इसको निल वह राना कर देता हूँ इसको मैं और इसके बाद में आगे सर नेम के बाद display नेम में चले जाता हूँ कि इसका जो name display होगा वो क्या होगा ठीक है उसके लिए मैं display name का switch लगाऊंगा display name मेरा for example हमजा ल्याकत ही होना चाहिए जो name मेरा display हो ठीक है और अब मैं बताऊंगा इसको path इसका path क्या है कि मुझे कहां रखना है इसको और मैं इसे कहता हूँ oh you is equal to sales this is equal to my lab this is equal to local कि मैं कहता हूँ sales के अंदर कि जो यह है उसको यह बना दो ठीक है और उसके बाद हमने अब इसके करना password reset का कि password क्या हो इसका ठीक हो different चीजें क्या हो उसके लिए मैं क्या करूंगा मैं switch लगाता हूँ कि इसका account password का कि अगाउं पास्वर्ड का सुच लगाता हूँ मैं और ठीक है और इसके आगे मैं लिखता हूँ कि रीड होस्ट यह कमांड है इसकी रीड होस्ट करें और एक सेक्यूरिंग स्ट्रिंग के साथ यह मैं लगाना भूल गया इसका कि तरह यह बलकि यह लगा हुए रीड पास्वर्ड अकाउंट स्ट्रिंग्स इसके साथ और और अब मैं एंड पर लगाऊंगा इसका पास्थ्रू का स्विच और इसके बाद मैं यहां इसको बता दूंगा कि अनेबल एड अकाउंट करते कि अकाउंट है इसको एंड पर यह चीदे सेट करके नेबल करते तो कमांड यह बहुत लंबी है इसलिए आप इसको रीड कर लें क्योंकि यह बहुत सी यह कमांड कभी भी आपको याद नहीं रह सकती है कि यह कमांड आप मतलब मैं भी अगर मुझे किसी कमांड की जरूर से मैं गुगल करता हूं उससे relevant command लेकिया तो relevant command को थोड़ा से एडिट करके उसको यूज कर लेता हूं जैसे मैंने यहां इसको यह नहीं दिया तो यह एरर आ जाता और यूजर प्रिंसिपल नेम यहां मैंने ठीक है गिवन नेम हमजा लियाकत और सरनेम राना डिस्पले नेम यह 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 पाथ एंटर करता ह हूं इसको मैं भी मुस्से password मांग रहा है कि password किया रखना है आपने for example मैं इसका password रख देता हूं यह तो कि यह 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 मैंने यहां गलती से यह चीज की हुई है मैंने password दिया तो अब इसने क्या किया मेरा user create कर दिया होगा इसी password के साथ तो अगर मैं अपनी AD में जाओं और यहां मैं देखूं sales के अंदर तो यह देखिए हमजा के नाम से user आ चुका है मेरा first name हमजा लेकर last name राना उसने कर दिया display name हमजा लेकर जो हमने उसे बताया था ठीक है अड्रेस में account में हमजा at mylab.local मैंने उसे यह कादा करने को और यहां इसने वह जो मेरा password है वो reset कर दिया अब इस user से मैं इसको login कर सकता हूं औके सो इसी तरह जैसे मैंने अभी user बनाया है अब क्या करेंगे हम एक यह ग्रूप बनाते हैं तो सबसे एडी ग्रूप लिखें न्यूँ डैश एडी ग्रूप स्पेस दें आप उसका नेम बताएं इसको फॉर एक्जेम्पल फाइन्स या मतलब सेल्स के नाम सही कर देते हैं आप ग्रूप ठीक है दो सकते हैं तो मैं सक रख रहा हूं इसका रहा हूं ग्लोबल आचा सबसे चीज़ा आप पिस रस्पीर अब यूज कर सकते हैं आपको कमांड नहीं भी यादिसना मुझे सिर्फ ना यहादा ग्रूप तो मैं यह देखर टैप से दो चीदिन का रना ब्र और अगर यू लिखे यूनिवर्सल कर सकता हूं इसको मैं तो पुरा लिखने की जुरूरत नहीं है आप कुछ एक वर्ड लिखके उसको टैब दबा के आप अपने जो जो जहां आपने को पहुंचना है जैसे मैंने वहां जा सकते हैं जैसे मैंने स्विच डैश लगा के पी मुझे दबाया और मैं यह ड़ सब्सक्राइब टैप दबारा नदु पाता है मेंरे पास और मुझे टीलिखना है हाँ यह चीजड जो है वो या वह खुद लिखनी पड़ती है ओ युद इस इक Полट क्या है मैं इसकों करूंगा मैंने सेंट में बना देगा जैसे अब देख सकते हैं sales का इसने group बना दिया है global मैंने उसे बताया था उसने उसको global कर दिया है ठीक है group type मैंने भी बताई नहीं थी तो उसने उसको security कर दिया अगर मैं उस distributed बताता तो उसको distributed कर देता ओके तो अब हमने जैसे group बना लिया अब मुझे इस group के अंदर members add करने हैं तो वो members मैं इस powershell से नहीं कर सकता अगर मुझे इस powershell से वो करने हैं तो मुझे सबसे पहले उसका वो import module करना पड़ेगा active directory का ठीक है import module करना पड़ेगा यहां मेरे पास दूसरा हल यह है कि मैं यहां से जाके powershell ही है वो active directory module वाला open कर लेता हूँ इससे क्या होगा कि वो पहले से वो जो मेरा active directory का वो है module उसको import किया होगा इसने powershell ने तो मेरे लिए बड़ा easy रहेगा कि मैं बजाए इसके कि एक एक चीज़ को खुद import सॉरी active directory को खुद import करूँ तो वो मैं यहां से कर सकता हूँ उसको सर्च करने में क्यों मसला हो रहा है भई यह आ गया मेरे पास और यहां मेरे पास यह active directory module for active directory आ गया अच्छा इसके उपर अब commands जो है वो अब active directory के डम डीप चले गया है ग्रूप की membership में चले गया है यह हमने list of membership लेके आनी है कि ग्रूप में कितने यूजर है ठीक है तो इसकी command क्या होती है इसकी command यह होती है get की हम get कर रहे है ठीक है और group की बात कर रहे हैं तो यहां भी जैसे मैं tab दुबाता जा रहा हूं में पस difference command वो आती जा रही है तो बजाए इसके कि मैं पूरी लिखूँ यहां मैं यहां जो मैंने copy की वी यह अपनी सुरी notpad में लिखके वो command यह पेस्ट करता हूं और यहां जो group name मैंने लिखा है यहां मैं अपना group का नाम देता हूं इसे for example मेरे पास एक domain admins का group होता है by default मैं उसको करता हूं तो यह देखें मुझे बता रहा है कि domain admins के अंदर मेरा administrator का जो है वो add है ठीक है user administrator add है अब इसी तरह जैसे हमने आपको याद होगा कि कुछ group बनाए थे हम उनको देख लेते हैं कि अचार के अंदर मेरे ख्याल में हमने बनाया था के एचार का और नौन एचार का तो मैं अगर यहां HR लिख दूँ तो यह देखे सने मुझे बता दें कि है अचार के अंदर tom है और batman है ठीक है और अगर मैं यहां नौन एचार लिख दूँ तो यह मुझे बता देगा कि नौन एचार के अंदर कौन-कौन सा member है तो अब हमने क्या करना है, इसे हमने पहले गड़ कर लिया, अब हमने एक एक नया ग्रूप, sorry, existing group में हमने अपने उनको जो members है, उनको add करना है, ठीक है, तो उसके लिए क्या करना है, मैं for example, add करूंगा और ad, ad का मेरा जो group है, उसको मतलब मुझे add करना है, तो मैं ये command देता ह हूँ यहाँ, मैंने की हुई है, add ad group member के ad के जो group है, वो members है, identity क्या है, group name कौन सा है, मेरा, जो कि मैं पहले आपको बता चुका हूँ, हुमारे case में वो sales, क्या था, sales group था, और इसके members कौन से है, इसके members मेरे पास, हमजा है, ठीक है, मैंने हमजा को add कर दिया, इसी तरह मैं हम हमजा को, हर में add कर देता हूँ, हमजा को मैं, non-HR में add कर देता हूँ, ठीक है, वैसे मैं यह चला दी है, commands और अब हम क्या करते हैं, active directory में जाते हैं, और अगर यहीं से हम वो कर लें, अपनी जो get वाली command है, हमारे पास वो चगर हम चला लें, ठीक है, तो हमारे पास यहाँ, मारा आजाएगा get, और यहाँ अगर मैं लिखता हूँ, HR, तो अब मेरे पास हमजा का भी आ जाएगा, इसके अंदर, जैसे अब यह देख सकते हैं, इसी तरह अगर मैं non-HR करूँगा, तो मेरे पास हमजा फिर आ जाएगा, और अगर इसी तरह मैं, सेल्स, ग्रूप करूँगा, तो सेल्स ग्रूप के अंदर जितने यूजर है, वह आ जाएगा, और मैं वैसे देखना चाहिए, जी यू आई बेस्ट पे, तो आप डी एसे डूट मसी करके, जो के शॉटकट है, एक्टिव ड्रेक्टरी का, आप उसको ओपन कर सकते हैं, और इसको भी क्लियर कर दें, थोड़ा सा, इसे सेल्स के अंदर मेरे पास ये हमज़ा है, अगर मैं हमज़ा के, हमज़ा देखता हूँ कि किस का मेंबर है, ठीक है, तो ये मुझे मेंबर्स दिखाए, अगर डिफरेंट ग्रूप के, मेंबर आफ, मैंने आड़ किया था, HR के अं के अंदर, non-HR के अंदर, sales के अंदर, देखें कितनी quickly कर लिया, यही काम अगर मुझे manually करना हो, थोड़ा time लगता, तो ये फाइदा होता है, पावर्शेल का, डिफरेंट जो scripts हैं, वो बना सकते हैं, for example, अगर मैं आपको, पावर्शेल ISC दिखा दूं, उसका interface, तो उसमे क्या होता है, उसमें आप एक डिफरेंट तरह की, जिस तरह के, जिस तरह कोड होते हैं, C++ में, या जावा में, डिफरेंट कोडिंग लैंग्विज होती है, आप उस तरह के कोड बना के पूरी command यहां, पूरे code रख सकते हैं, और वो code को आप as a script रहा रन कर सकते हैं, ठीक ह add करें, जो आपके जहन में आता है, हर चीज command से हो सकती है, बस आपको उसके लिए right command चाहिए, अगर आपको command आपके पास है, अगर आप इंटरनेट पर ढूंडे हैं, आपको वो मिल जाएगी, मैं भी usually इंटरनेट पर देख रहा होता हूं, command जो मुझे command चाहिए होती है, मैं इंटरनेट पर देख लेता हूं, ढूंड लेता हूं और उसको मैं run कर देता हूं, ठीक है, तो यह जुरूरी नहीं है, command आपको याद होनी चाहिए, या commands यह आपको बहुत इस पर होना चाहिए, तो commands मिल जाती है, बस basic आपको idea होना चाहिए, command चलती कैसे है, switch क्या होत यह भी आपको पास देखें, पूरी लिस्ट आ रही है, यहां commands की, ठीक है, आप यहां से अगर देखना चाहिए, ठीक है, तो आप यहां से कुछ लेख सकते हैं, add की commands हैं, आप यहां से, search कर सकते हैं, get की commands, get ad user ya ad group member, ठीक है, अगर आप ad group करेंगे, insert कर देंगे इधर और आप यहां से enter कर देंगे, तो मतलब यहां से different चीज़ें आप यहां से play हो गई है, यह command, तो यह list ले आएगा different चीजों की, और different information की, यह different चीज़ें आप इसको देख सकते हैं, members, group member आप यहां से ले सकते हैं, इसका आप यहां से stop कर सकते हैं, इसको इस process को, तो यह पूरा आपको पास टूल है जो पूरी एलिटिंग के लिए आपको पास होता है बाई डिफॉर्ट और आप डिफरेंट काम इसके अंदर कर सकते हैं अपना काम जानी रख सकते हैं ओके गाईज ये तो थी आपी कलास पावरशेल की के पावरशेल में डिफरेंट कमांड्स हम कैसे चलाते हैं कैसे यूज करते हैं उनको अपना ख्याल रखिये गा और हो सके तो इन कमांड्स को खुद भी चलाईएगा कुछ अपना जहिन भी चलाएं डिफरेंट कमांड मिल करेंगे और मैं कोशिश करूँगा जो मैंने कमांड्स चलाई हैं उनको नोटपैड में एक फाइल बनाके वह आपके साथ भी शेयर कर दी जाए जो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हम पेस्ट कर देंगे ताके आप लोगों को डिफरेंट जगों से डूंडने की ज़ करूंगे झाराओ जोगों टूंगा जिस्ट योड़ुब्गों एलगैंगे जगर वह एंगगाने के वफ हम मैं हैं प्रोग।